KGF चैप्टर 2 ने इतिहास रच दिया है। वर्ल्ड वाइड 1200 करोड़ क्लब में शामिल होने वाली यह हिंदुस्तान की तीसरी फिल्म बन गई है। Bollywood ने भले ही बीते दिनों कुछ महीनों में बॉक्स ऑफिस को निराश किया है, लेकिन हिंदी के दर्शकों ने KGF चैप्टर 2 से धूम मचा दी है। यश स्टारर ये फिल्म रिलीज होने के एक महीने बाद भी करोड़ों में कमा रही है। इस फिल्म ने रविवार को रिलीज के बत्तीसवें दिन वर्ल्ड वाइड 9.52 करोड़ रुपए की कमाई की। इसके साथ ही फिल्म की कुल कमाई बारह Crore रुपए हो गई है। इससे पहले यह कारनामा आमिर खान की फिल्म दंगल और एस एस राजामौली की बाहुबली 2 ने किया है। एक तरफ जहां शुक्रवार को रिलीज रणवीर सिंह की जयेश भाई जोरदार फर्स्ट वीकेंड में 12 करोड़ रुपए भी नहीं कमा पाई, वहीं केजीएफ ने रविवार को बत्तीसवें दिन भी हिंदी वर्जन से करीब 3 करोड़ रुपए की कमाई की है। इसका असर यह है कि इस फिल्म ने अभी तक सिर्फ हिंदी वर्जन से चार सौ इक्कीस दशमलव अट्ठासी करोड़ रुपए कमा लिए हैं। इतना ही नहीं, देश भर में रविवार को 5 करोड़ की कमाई करने वाली इस फिल्म ने देसी बॉक्स ऑफिस पर आठ सौ चालीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए का बिजनेस कर लिया है। प्रशांत नील की यह फिल्म जहां 1200 करोड़ क्लब में शामिल हो गई है, वहीं Bollywood के लिए एक और खतरे की घंटी ट्रिपल सेवन चार्ली है, जिसका ट्रेलर सोमवार को रिलीज हुआ है। KGF 2 मूल रूप से कन्नड़ फिल्म है। इस फिल्म ने यश को कन्नड़ फिल्मों का सुपरस्टार बना दिया है। यश और किच्चा सुदीप के बाद कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री में बड़ा नाम रक्षित शेट्टी का भी है। उनकी अपकमिंग फिल्म ट्रिपल सेवन चार्ली का ट्रेलर सोमवार को रिलीज हुआ है। जिस तरह KGF 2 ने हिंदी टिकट खिड़की पर बंपर कमाई की है, ऐसे में बाजार के जानकार रक्षित की ट्रिपल सेवन चार्ली को भी हिंदी फिल्मों के लिए तगड़ा कंपटीशन मान रहे हैं। दिलचस्प है कि KGF 2 की तर्ज पर ही रक्षित शेट्टी की ट्रिपल सेवन चार्ली भी पैन इंडिया रिलीज होगी। ट्रिपल सेवन चार्ली की कहानी धर्म नाम के शख्स की है और उसके कुत्ते चार्ली की है। दोनों के बीच गजब का रिश्ता है। दोनों एक सफर पर हैं और इसी दौरान धर्म और चार्ली में एक अटूट रिश्ता बनता है। ट्रेलर की खूब तारीफ हो रही है और इसकी एक बड़ी वजह है फिल्म का तकनीकी पक्ष। फिल्म के विजुअल्स के साथ ही बैकग्राउंड स्कोर पर दर्शक दिल हार रहे हैं। बीते कुछ समय में जिस तरह से Bollywood की फिल्में बैक टू बैक फ्लॉप हो रही हैं और दर्शक साउथ की फिल्मों में फ्रेशनेस ढूंढ रहे हैं, ऐसे में यकीनन ट्रिपल सेवन चार्ली टिकट खिड़की पर हिंदी फिल्मों के लिए नई मुसीबत साबित हो सकती है। खैर, वापस केजीएफ की कमाई पर लौटते हैं। इस फिल्म ने गजब की जान दिखाई है। बत्तीस दिनों बाद भी जिस तरह ये टिकट खिड़की पर टिकी हुई है, ये तारीफ के काबिल है। वर्ल्ड वाइड कमाई के मामले में फिल्म पहले ही एस एस राजामौली की ट्रिपल आर को पछाड़कर नंबर थ्री के पायदान पर पहुंच चुकी है। ग्लोबल बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में नंबर वन की कुर्सी पर आमिर खान की दंगल है, जबकि दूसरे नंबर पर Baahubali two the conclusion. KGF 2 ने टिकट खिड़की पर लंबा सफर तय किया है। 1200 करोड़ क्लब में एंट्री न सिर्फ उपलब्धि है बल्कि एक मिसाल भी है। लेकिन यह भी लग रहा है कि यह फिल्म की तरफ से कमाई का आखिरी दौर है। फिल्म लंबे समय से बड़े पर्दे पर है। दूसरी बात कि इसे जल्द ही ओटीटी पर रिलीज किए जाने की भी बात चल रही है। ऐसे में यह बहुत आश्चर्य की बात नहीं होगी कि यह फिल्म अब हिंदी में भी करोड़ों की बजाय लाखों में कमाई करने लगे। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।